असलाम लेकुम योज़, गुद हेल्दी मॉर्निंग, मैं हम आपकी होस्ट डॉक्टर राफ्या और आज हम बात करेंगे अगैन बहुत इंपॉर्टन चीजों पे क्योंके एक एक ऐसा पार्ट है बोडी का जो के बहुत जाद इंपॉर्टन है, एक्स्ट्रीमली एक्स्ट्री इस पर बात करेंगे, वैसे तो आज हम सके मूड बहुत अच्छे हैं, इसलिए क्योंके हमारे कराची में बहुत कम ही बारिश होती है और दो तिन दिन से जिस तरह की गर्मी हो रही थी, उस गर्मी के बाद एकदम से इस तरह बारिश हो जाना और वो भी इतनी मुसलाधार और वैदर बहुत अच्छा हो गया, बहुत बहुत सूटेबल हो गया, बहुत ऐसा हो गया कि बगाईर इसी के भी अराम से बैठ सकते हैं, इतना अच्छा वैदर हो चुका है, तो हम लोग अंदर से एक खुशी भी है और अच्छा दखते हैं वैदर अच्छा होते तो हमार mood automatically elevate हो जाता है, अच्छा हो जाता है और हम जिस चीज़ पर बात करेंगे वो हमारी body का बहुत ही important vital organ है वैसे तो skin को का जाता है कि वो body का सबसे बड़ा largest largest size wise organ है लेकिन अगर हम अंदर body के देखें तो body के अंदर जो सबसे largest organ है वो है liver हम बात करेंगे आज liver diseases पे खुदा ताला ने में बहुत सारी नेमतों से दिरमाज है बहुत सारी चीज़े हैं हमारे पास as a human being अगर हम लोग देख सकते हैं बोल सकते हैं, सुन सकते हैं, movement कर सकते हैं समझ सकते हैं चीज़ों को उसके accordingly react कर सकते हैं ये सब चीज़ें नेमतों में आती हैं और एक बहुत बड़ी नेमत जो है वो है liver एक fact पढ़ रही थी कि liver जो है वो 500 से जादा functions हर रोज daily basis पे कर रहा होता है 500 से जादा और ये 500 जो वो उसके functions हैं ये नहीं कि वो पूरे दिन में 500 कर रहा है ये जो उसके processing continuous थी 500 process continuous थी जो सारा हार्ट जो है वो सारा वो ब्लड पंप कर रहा है इस तरह liver जो है वो सारा वो के 500 functions जो है वो perform कर रहा है अब 500 functions में बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं बहुत सारी चीज़ों की synthesis अगर लिवर बोड़ी में गाट फॉबरी खराब हो जाए तो इंसान का सर्वाइवल मुश्किल होुआता है। Atrm variety says unions dot चीज़े ऐसे हैं कि जिसना किड्नी और खराब हो गए और इंसना का सर्वाइवल है। लंग ए खराब हो गए और आख से फराब है। heart में जब कोई issue हो जाता है, brain में कोई issue हो जाता है और liver में issue हो जाता है तो काफी problems आ जाती है, तो यह single organ है और इनका कोई alternate नहीं है आप भी हमें email कर सकते हैं healthymornings at health-tv.tv healthymornings at health-tv.tv आप हमें SMS कर सकते हैं, HM लिखेंगे, space देंगे, अपना message टाइप करेंगे and send it to 888, और call का number तो screen पे आई रहा है, आप हमें call भी कर सकते हैं आप भी अपनी issues हमें discuss कर सकते हैं, आपने अपनी reports हमें discuss करनी है, वो कर सकते हैं हम से उसका diagnosis पूछ सकते हैं, इनकेस हम उसका differential diagnosis बता सकते हैं ये बता सकते हैं कि report is leading to what, जिसरा कल हम लोग ने executive test की बात की थी, परसो in fact तो executive जो check-ups होते हैं, उसमें LFT जरूर होता है, LFT जो है वो liver function test का abbreviation है liver function test एक इनसान के बिलकुल normal जब तक आएं तब तक ठीक है जरा से भी उसमें enzyme उपर नीचे होते हैं तो they are indicating towards something, कुछ नो कुछ problem body में चल रहा होता है तब ही enzymes उपर नीचे होते हैं और वो कुछ चोटा problem नहीं होता, ऐसा नहीं हो सकता कि हम उसको ignore कर दें कि बहर किसी वज़ा के derange होंगे चलो कुछ नहीं होता बगहर किसी वज़ा के नहीं या कोई मामूली वज़ा नहीं होती है कि liver के enzyme derange हो जाएं हम बाकी सारी चीज़ों को फिर भी एक हद तक leave दे सकते हैं लेकिन LFT को हम बिलकु लीवे नहीं दे सकते इसी तरह liver की biopsy होती है multiple reasons की वज़ा से वो भी हम आज उस पर ही बात करेंगे अब तो दुनिया में liver transplants भी हो रहे हैं पाकिस्तान में liver transplant कितना हो रहा है कहां हो रहा है कहीं हो भी रहा है कितना expensive है हम इस पर भी definitely बात करेंगे क्योंकि liver transplant is one of a very good option हर transplant के साथ sorry थोड़ा सा throat का issue जिससे आपको पता है weather थोड़ा change होता है तो throat के साथ थोड़ा से issue हो जाते है which is okay तिससरे आपको पता है कि body में हर चीज का approximately heart तक का transplant होना शुरू हो चुका है हर चीज का transplant हो जाता है transplant के साथ कुछ risk issues भी होते हैं तो liver के साथ क्या risk issues होते हैं उस पर भी बात करेंगे एक चोटी सी break का वक्त हुआ है कहीं मैं जाएगा बहुत important बात होने वाली आज stay tuned